Hello bakers, Punam's cooking and baking में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैंने एक टॉल cake बनाया है। 500 ग्राम इसका वेट होना चाहिए था, बट ना आज के cake में ना इतनी ज़्यादा मुझसे गड़बड़ी हो चुकी है, दो से तीन मैंने मिस्टेक कर दी है। बट मिस्टेक करने के बाद भी ना मैंने cake को कैसे सुधारा और इसकी डिज़ाइन इतनी परफेक्ट क्यों बना पाई और इतनी ज़्यादा ये डिज़ाइन परफेक्ट बन गई ना, तो मुझे लगता है कि अब तक की सबसे प्यारी डिज़ाइन यही है। मतलब काफ़ी सारे और भी है, बट ना बहुत ज़्यादा ये भी अच्छी बन गई थी। तो ये सब जानने के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहे, और अगर आप स्किप करेंगे तो आपको कई सारी चीज़ें समझ नहीं आएगी। जो मैंने गलती की मैं आपको वो शेयर करूँगी ताकि आप वो गलती ना कर सके। तो सबसे पहली गलती तो मैंने की थी, मैंने पाँच इंच के cake टिन में 200 ग्राम प्रीमिक्स लिया था, जबकि मुझे लेना था 150 ग्राम। 150 ग्राम ना आधा किलो के लिए परफेक्ट होता है। और दूसरी गलती ये की थी कि इसका डोम शेप नहीं निकला था, मैंने बस हल्की सी परत निकाली थी ताकि अच्छे से सोकिंग हो सके। तो चलिए, मुझे क्रीम ना कम इस्तेमाल करनी थी, बट मैंने क्या किया, बहुत मोटी-मोटी लेयर लगा दी, जिसकी वजह से ना इस cake का वेट भी काफ़ी चला गया और प्लस ना इतनी ज़्यादा इसकी हाइट चली गई कि बॉक्स का ना लीड मतलब बहुत ऊपर तक से बहुत स्पेस इसमें बच ही नहीं रहा था। मुझे तो ऐसा लग रहा था कि जो रोसेट मैंने बनाया है उसमें टच ना हो जाए, पर ना बाई लक ये नहीं हुआ। अगर होता ना तो मुझे दो बॉक्सेस पैक करके देने पड़ते। और आप सोचिए हाफ के जी में दो बॉक्सेस चले जाते। अभी ना सारी चीज़ों के प्राइस काफ़ी बढ़ चुके हैं, तो लॉस तो हमें ही झेलना पड़ेगा, है ना। तो अब से मैं कोशिश करूँगी कि ना कस्टमर को हाफ के जी मतलब हाफ के जी बस चालीस पचास ग्राम एक्स्ट्रा चले जाए तो कोई इशू नहीं है। देखिए, हम भी जाते हैं ग्रॉसरी लेने, बट ना कभी तो हमें ना पचास ग्राम सामान एक्स्ट्रा नहीं मिलता, बट हम होम बेकर्स ना सोचते हैं कि चलिए एक्स्ट्रा दे देते हैं, बट ना इस यही सोच के और बस एक्स्ट्रा दे के ना थोड़े हमारे लॉसेस होने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि हम एक बार कस्टमर को बड़ा cake देते हैं ना तो उनको लगता है कि अरे अगली बार हम देंगे एजेक्ट ना आपका, अरे ये थोड़ा छोटा था ये था, तो वो ऐसी ना कंप्लेन आने लगती है। तो फिर ना इसलिए कोशिश करें कि आप ना परफेक्ट का परफेक्ट cake बना कर दे, ठीक है। तो मैंने तो वही गलती कर दी, मैं एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ना बना कर देती हूँ, तो जब मैं मुझे खुद अच्छा नहीं लगता, मैं अगली बार देती हूँ ना तो मुझे लगता है नहीं अब मैं 500 ग्राम बना के दूँगी, बट ना लगता है अरे यार मैं हर समय तो ज़्यादा ज़्यादा बना के देती थी, कस्टमर क्या सोचेंगे। तो वो चीज़ मुझे रियलाइज़ होने लगती है और मैं बस एक्स्ट्रा बना कर दे देती हूँ। बट कहते हैं ना कि नहीं कहना भी बहुत ज़रूरी है, तो बस वही सिस्टम यहाँ भी लागू होता है। एजेक्ट बना के देना बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, कस्टमर एक दो बार में समझ जाएंगे, क्योंकि <laughs> आ, समझ जाएंगे, बस यही मैं बोल सकती हूँ। लेकिन अपने आप को हमें समझाना होगा कि एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा बनाकर ना दे। तो देखिए यहाँ मैंने एन वन और N two roses sorry cream का इस्तेमाल करके रोसेस बना लिए थे, जो डिज़ाइन मुझे बहुत अच्छी नहीं लगी थी। तो फिर से मैंने सारा का सारा ना फ्लावर्स हटा दिए, रिमूव कर दिया, क्योंकि कस्टमर ने बोला था कि आप ऐसे cake बना के दीजिए अपनी मर्ज़ी से, कि आप ना ये सोच के बनाए कि आप अपने घर के लिए, अपनी बच्ची के लिए बना रहे हैं। तो मुझे वो वाला डिज़ाइन बिल्कुल पसंद नहीं आया, तो बस मैंने ना फिर से पूरा रिमूव करके अच्छे से क्रीम, और देखिए मैं पूरा निकाल देती तो भी गड़बड़ हो जाता, और थोड़ा सैडेड इफेक्ट ऊपर आ चुका है, तो कोई इशू नहीं है, मैं इसे सुधार लूँगी। तो कभी-कभी हो जाता है, गड़बड़ी ऐसी हो जाती है, तो बिल्कुल आप डरे घबराए नहीं, कभी-कभी डिज़ाइन भी पसंद नहीं आता। और हाँ, मेरे पास ना समय था करके मैं ये कर पाई, अगर समय नहीं होता ना तो चाहे डिज़ाइन पसंद भी नहीं आता तो मुझे देना पड़ता। और देखिए मैं हमेशा कहती हूँ कि हम होम बेकर्स के cake के टेस्ट में कोई कमी नहीं होती। जो मेरे cake एक बार ले जाते हैं ना, सच में टेस्ट के लिए बहुत ज़्यादा तारीफ़ करते हैं। और मैं लुक वाइज भी नहीं बोल पाऊँगी कि मैं बहुत ज़्यादा प्रो हूँ, पर मुझे भी ना कई अपने cake पसंद आते हैं और कई नहीं पसंद आते हैं। लुक वाइज में, डेकोरेशन में बोल रही हूँ, बाकी टेस्ट में मैं तो भैया लिख के दूँगी हंड्रेड परसेंट कोई कमी नहीं होने वाली। तो यहाँ पे मैंने न्यूट्रल जेल का इस्तेमाल कर लिया वाइट कलर का, और फिर से रोसेट डालना स्टार्ट कर दिए। तो इस बार मैं रोसेट ना देख कर बनाऊँगी, अच्छे से बनाऊँगी, है ना। तो यहाँ पे <laughs> मैं सोच रही हूँ मैं क्या करूँ, मैं थोड़ी कंफ्यूज हो गई हूँ, क्योंकि ना मैं अपने मन से डिज़ाइन डालने की कोशिश कर रही हूँ। तो मैं सोच रही हूँ कि ना कुछ अच्छा सा मैं डालूँ, और बस बस धीरे धीरे ना मैं करने की कोशिश कर रही हूँ, कुछ भी जो भी बन जाए। तो यहाँ पे ना ये वाला जो नोजल है ना फोर्टी सिक्स के जैसे है, मतलब उसमें थोड़े से टर्न होते हैं जो उसके टीथ निकले होते हैं ना, बट इस नोजल का नुकीला नुकीला सा सामने की तरफ ही निकला हुआ है, जो इसके टीथ वगैरह है वो। तो आप देख लीजिए, नोजल समझ आ रहा होगा आपको। मैं इसे पास से दिखाने की कोशिश कर रही हूँ, अगर आपको दिख रहा होगा तो। तो ये वाला नोजल, और इसके ना फ्लावर्स भी काफ़ी अच्छे बनते हैं। देखिए मेरे पास तो काफ़ी सारे नोजल हैं, बट ना मैंने जब क्रीम से उसकी प्रैक्टिस करी थी तो ना मुझे इतना ज़्यादा पसंद नहीं आता था, बहुत सारा नोजल का डिज़ाइन पसंद नहीं आता था। बट अब ना एक एक मैं ना cake में ट्राई कर रही हूँ, cake के ऊपर डिज़ाइन बनाने लगी हूँ ना, तो मुझे बहुत सारे नोजल पसंद आ ही रहे हैं। मतलब इतने क्यूट लगते हैं ना बनने के बाद में डिज़ाइन। तो बस वही है कि जब तक आप काम नहीं करेंगे आपको समझ नहीं आएगा। काम करते करते ही काफ़ी चीज़ें हमें सीखने को मिलती है।
तो देख रहे हैं ना, मैं पास से क्लोजअप भी दिखा रही हूँ, कितना प्यारा उसका जो ड्रिप निकला, इतना परफेक्ट बढ़िया सा बना है ना, बिल्कुल फोर्टी सिक्स नोजल के जैसे, बट उससे ये थोड़ा छोटा है है ना। मैं ये क्लियर कर दूँ, देखिए ये वाला है, अगर आप देख पा रहे होंगे तो काफ़ी बढ़िया से। और यहाँ पे मैंने क्या किया है, एक पाइपिंग बैग में नोजल डाल दिया था और उसी में ना वाइट कलर का पाइपिंग बैग फिल किया था। तो अब वाइट कलर का पाइपिंग बैग मैंने हटा लिया है। अब उसी में ना मैंने पर्पल कलर का पाइपिंग बैग भर दिया है। तो जब आपके पास एक नोजल हो और ना दो से तीन कलर का इस्तेमाल करना हो तो आप ये वाली ट्रिक अपना सकते हैं दो पाइपिंग बैग यूज़ करके। आई होप आपको ये ट्रिक समझ आ गई होगी। तो देखिए मैं तो ये सोच के नहीं बनाई थी, बट अब इसके ऊपर ना मैं एक सेपरेट वीडियो शॉर्ट्स वगैरह बना दूंगी ताकि आपको ना काफ़ी अच्छे से ये चीज़ समझ आ जाए। तो देख पा रहे हैं ना, इतनी प्यारी डिज़ाइन अब ये बन चुकी है ना, मुझे तो अब अच्छा लग रहा है। तो कभी भी ना सच में एक रोसेट का हम एक सॉरी नोजल का इस्तेमाल ना करें, दो से तीन का करें। दो से तीन प्रकार के जब फ्लावर्स बनते हैं ना तो लुक काफ़ी बढ़ जाता है। और कलर्स तो ना सच में दो से तीन कलर्स ही यूज़ करें, बहुत सारे कलर्स यूज़ ना करें, तभी हमारा cake ना काफ़ी बढ़िया बनता है। तो देख रहे हैं ना कितना प्यारा दिख रहा है, जो पर्पल वाला भी निकल रहा है सेम नोजल से, ठीक है, कितना प्यारा लगने लगा है सच में। पहले डिजाइन से तो ये काफ़ी अच्छा मुझे लगने लगा है। और दोस्तों काफ़ी जल्द मैं आपके साथ अपने नोजल्स शेयर करूंगी कि मेरे पास कितने सारे नोजल्स हैं। तो आई होप जल्दी से वो वीडियो मैं कर पाऊँ। तो यहाँ पे मैंने सेम नोजल से ना बस बॉर्डर बना दिया, हाथों को हल्का सा सेक करते हुए। ये वाला बॉर्डर ना बहुत जल्दी बन जाता है, तो आप ये तरीका ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ना मैंने अच्छे से साइन के लिए डाल दिया है मेरा फेवरेट सिल्वर <laughs> स्प्रे। ये वाला मुझे सच में बहुत ज़्यादा पसंद है, मतलब ना cake में ना मुझे लगता है कि एक जान आ जाती है। अगर आपने ये वाला ट्राई नहीं किया है ना स्प्रे तो बिल्कुल करके देखिए, गोल्डन से ज़्यादा अच्छा सिल्वर, सिल्वर में ना बहुत ज़्यादा साइन आ जाती है और ये ना काफ़ी दिन तक चल भी जाता है। तो बिल्कुल बेझिझक आप ख़रीदिए और सभी जगह मैं बहुत अच्छे से इसे कर दूँगी, है ना, देख पा रहे हैं ना। और मुझे ना यहाँ पे थोड़ी सी ना डिज़ाइन ना, मतलब वहाँ पे जो मैंने बॉर्डर बनाया था थोड़ी टेढ़ी लग रही है और ये फ्रंट साइड है, है ना, तो फ्रंट साइड अच्छा नहीं लग रहा था, तो मैंने वहाँ पे सेम उसी नोजल से थोड़े से ना यहाँ पे देख रहे हैं ना, बस वो करना स्टार्ट कर दिया। तो जिसकी वजह से ना वहाँ पे कवर हो चुका है। देखिए मैं दिखा रही हूँ क्लोजअप, बढ़िया सा डिज़ाइन बन चुका और ये ना काफ़ी अच्छा लग रहा है, मतलब सच में ना बहुत प्यारा डिज़ाइन बन गया था। तो दोस्तों आज हमने सीखा कि ना बिगड़े हुए cake से भी हम अच्छा cake बना सकते हैं। कभी-कभी डिज़ाइन पसंद नहीं आती तो उसे हम सुधार सकते हैं। तो इतना ना आप परेशान ना हो भैया, जुगाड़ वाला तरीका, अपने माइंड को हमेशा सतर्क रखें। <laughs> तो मतलब ना काफ़ी अच्छा लग रहा है और कस्टमर को भी ना ये डिज़ाइन काफ़ी पसंद आया। हाँ, लेकिन अगर आपको पसंद आया है तो आप मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब कर सकते हैं। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाए। और हाँ, वीडियो में ना ये काफ़ी लाइट लग रहा है, बट ना रियल में काफ़ी डार्क कलर था। मैं इसकी पिक भी लगा दूँगी, आप ना थंबनेल में देखिए तो उस कलर का रियल में नज़र आ रहा था। और थोड़े से ना यहाँ पे मैंने सिल्वर वाले बॉल्स भी ऐड कर दिए लास्ट में, मुझे थोड़ी कमी लग रही थी तो। और देखिए ये वाला उसका असली कलर है जो आया था। तो चलिए फ्रेंड्स, राधे राधे।